हालो एब्रिवन दन्वी हेर श्टूदिंट्स आज हमारा लेक्चर सीरीज का लेक्चर नुमर 17 है ठीक है हमारा यह सेकेंड लास्स लेक्चर है दो एक लेक्चर हो रहे हो उसके बाद हमारा यह कंप्लेट हो जाएगा ठीक है तो चेप्टर पढ़ रहे हैं जर्पेस तो catalyst क्या होता है catalyst वह अवस्टांस है जिसको हम क्या करते थी जिसको हम minute quantity में use करते थी, minute quantity means traces में use करते थी और यह reaction के rate को क्या करता था आलटर करता था مतलब change करता था और without consuming, मतलब reaction में consume हुए भीना, वहां से निकल जाता है, और जिस process में catalyst, जिस phenomena में catalyst का use होता था, उसको बोलते थे catalysis, ठीक है, अब depending upon physical state, physical state मतलब देखने में कैसा था, तो catalysis हमारी दो type की थी, एक heterogeneous थी और एक homogenous थी, ठीक है, हिटीरोजीनियस में क्या था, जो reactive product और catalyst थे, वो different phases में थे, मतलब अगर एक solid है तो बाती दो liquid में, gases में ऐसा कुछ था, मतलब different होमोजीनियस में क्या था, जो भी आपके reactor, product और catalyst वो सारे के सारे same phases में थे, या तो liquid या gases, क्योंकि तीन solid हम ले लेंगे, वो reaction नहीं करेंगी, तो आज का अपार अप्टिक है, activity and selectivity of heterogeneous catalyst, चीक है, राइट, देखिए हमारे पास क्या है, हमारे पस दो important definitions है, activity and selectivity, activity क्या है, reaction के rate को बढ़ाने की, many by many force, मतलग, जैसे कोई भी हमारे पास reaction है, जैसे आपके पास reaction है, यह first activity के example में रिखवारे हो, जैसे hydrogen और oxygen है, यह में present है, आप उनको ऐसे ले लो, ठीक है, मतलग, नॉर्मल condition में अगर हम उसको ले ले, ठीक है, नॉर्मल condition में अगर हम क्या ले ले, hydrogen और oxygen, gaseous form में ले ले, तो यह कभी भी reaction नहीं करते, ठीक है, लेकिन अगर यही चीज हम क्या करे, hydrogen और oxygen, gaseous form में, अगर हम किसकी presence में ले ले, अगर हम platinum metal की presence में ले ले ले, और इसको heat कर दे थोड़ा असा, इतने पे 1100 Kelvin तर, तो हमारे पास water बन जाता liquid state, ठीक है, तब अगर हमा बख्या हुआ, नॉर्मल कंडिशन में, सेम रेक्टम थे, कोई भी reaction में लेकिन, लेकिन, catalyst आया, और इसने hydrogen और oxygen को reaction करवाई, और आपके पास boil थे, बड़ी तेज, fast reaction होगी, और आपके पास water बनाता है, इसका मतलब क्या, इसका मतलब यह जो platinum है, इसने क्या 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 करने की, reaction के rate को बढ़ाने के, पहले reaction होई नहीं रही थी, यह आया और इसने reaction को fast बना दिया, right, okay, second चीज हमारे पास क्या है, second चीज है हमारे पास selectivity, ठीक है, तो activity में हमने पढ़ा capacity के बारे में, कि कितना rate बढ़ाता है, selectivity में क्या होता है, आपके पास catalyst है, ठीक है, एक reaction है, जैसे हम लोग इसमें example, बहुत famous example है, ठीक है, यह इथाइन की, दो carbon है, तो ith बोलते है, triple bond present है, तो ithाइन बोलते है, ठीक है, normally क्या होता है, जब भी हम इसकी reduction करवाते है, reduction means, हम इसमें क्या आड करेंगे, हम इसमें hydrogen आड करेंगे, ठीक है, तो hydrogen आड करेंगे, अ अधिक है, तो यहाँ पे हम इसमें इसमें आड करेंगे, तो इसमें अगर आप hydrogen की presence में आड करते हूं, चैसे हम इसमें अगर आप hydrogen की presence में आड करते हो, यहाँ से bond, triple bond, double bond, double bond, single bond, तो यहां पे जब भी आप hydrogen को निकल के presence में एड करो तो ethane जो है उसके बीश में सिर्फ सिंगल बाजता है ठीक है और आपके पास क्या होगा आपके पास बाज जाएगा ठीक है hydrogen add करने को reduction बोलते हैं तो complete reduction हो जाएगी यहां पे आपके पास लेकिन जब आप सेम चीज़ हाइड्रोजन को आप लिलर्स केटालिस्ट की प्रेजेंस में एड करोगे तो क्या होगा सिर्फ एक ही bond टूटेगा अब एक ही bond टूटेगा तो क्या होगा यहां पे आपके पास क्या होगा आपके पास यह different catalyst है तो selective है selective in the sense अगर आप इसको use करती हो तो यह different product बनाता है और अगर आप इसको use करते हो तो यह different product बनाता है तो अप यह क्या होगा यह इंगी selectivity होगी selectivity का क्या मतलब है किसी भी catalyst की ability क्या करनेगी कि किसी एक reaction को उसकी direction change करनेगी मतलब अगर आपने यह डाला तो यह बनेगा, अगर आपने यह डाला तो यह बनेगा, तो मतलब हम लोगों ने यहां पे दो definitions पड़ी, एक पड़ी activity, activity क्यों होती है, किसी भी catalyst की capacity reaction की rate को कई होना बढ़ाती है, और selectivity क्यों होती है, एक catalyst डालोगे तो different product बनेगा, दूसरा catalyst 5% palladium और calcium carbonate, ठीक है, अच्छा जी उसके पाद आपके पास क्या होते है, उसके पाद आपके पास lead acetate इसमें डाला होता है, और quinoline, ठीक है, यह तीन चीज़ी हम लोग लेते हैं, और हमारे पास क्या बनता है, हमारे पास cellular catalyst बनता है, ठीक है, palladium metal है, calcium carbonate और lead acetate में डालेगे quinoline क्या होता है, quinoline, एक क्या है आपके पास, ठीक है, इसमें दो rings fused होती है, ठीक है, कौन-कौन से rings इसमें fused है, एक आपके पास इसको बोलते है, यह हाफ पार्ट लोगे तो यह पिरिडिन रिंग है, और आपके पास यह है, कौन सी? बैंजीन तो बैंजीन और पिरिडिन इसमें fused होती है, यह जीनिस मॉली है, तो यह वाली और यह वाली इरिंग जो मिलके compound बनाएं की, इसमें इसको बोलते है, quinoline, तो यह सारी चीज़ें मिलके बनाती है, लिंडर्स कैटलिज, और यह क्या करता है, यह क्या करता है, यह complete reduction नहीं करने देता, तो यह सलेक्ट है, आइवोग यह वाला topic आपको समझ में आ गया होगा, एक और topic हम इसमें पढ़ेंगे, उसका नाम है zeolite, ठीक है? Okay students, तो zeolites, next topic की जो हम बात करेंगे, वो है zeolites है, इसके करेंगे, तो सबसे महले zeolites के आपको definition आने चाहिए, ठीक है, तो zeolites क्या होते है, zeolites होते है, Alminosilicates, ठीक है, Alminosilicates, जिसमें क्या होते है, जिसमें जो silicates है, उसके कुछ silicon atom की जगा क्या आजाता है, Alminium atom आजाता है, सबसे महले आपको यह बता होना चाहिए, शिलिका, शिलिका है SiO2, आपने class 11 पे P-Blogs आपने बढ़े थे, आपने वहाँ पे groups पढ़े थे, Group 13 और Group 14, वहाँ पे आपने Group 14 में silicates पढ़े हैं, तो silika है आपके पास present, इसके कुछ silicon atom, यह silika है, इसके कुछ silicon atom को को रिप्लेस करता है, Alminium रिप्लेस करता है, मताब Si की जगा Al आजाएगा, तो यह आपके पास, जब क्या करेगा, Silicon की जगा Alminium आजाएगा, और इनको बोलेंगे हम लोग Alminosilicates, ऐसा नहीं है कि सभी atoms को रिप्लेस करदेगा, तेकिन कुछ atoms को रिप्लेस करदेगा, तो आपके पास Silicon की जगा, जब धी Alminium आजाएगा, हम उसको बोलते है Alminosilicates, और उन Alminiums, Alminosilicates को हम क्या बोलते है, तो Xeolites क्या हो गए, ऐसी Alminosilicates, जिसमें क्या होता है, कुछ Silicon Atoms, Silicates के रिप्लेस भाई Alminium आजाएगा, अब इनका General Formula क्या है, इनका General Formula है, M X by M, और क्या present है इसमें, इसमें आपके पास present है Alminium, ठीक है, अब किसकी जगा यह Alminium present है, आपके पास Alminium present है, ठीक है, यहा अब देखें है, इसमें इसमें, जैसे यह X times present है, यह Y times और यह Z times, अब जरूरी नहीं है कि X, Y और Z different हो यह कुछब भी नंबर हो सकते हैं, X कुछ particular number हो का Y कुछ particular number हो का, Z कुछ particular number हो का, यह same भी हो सकते हैं और different भी हो सकते हैं, ठीक है, और M क्या है है यहां पे, M आपके एम आपके पास है metal ion कोई भी metal ion आ सतता है maximum group one या फिर group two से यह बिलोग करेगा okay N क्या है N जो metal ion पर charge आएगा charge on metal ion जैसे अगर sodium की मैं बाद करूँ तो तो एम की वाली की होजाएगी one बाद कि अगर magnesium की बाद करूँ तो तो इसके case में की वाली की होजाएगी कितने times कितने M आएंगे वो कहां से बदा चलेगा जितने आपके पस अलमीन होगे जितना X है यहां पे जितना X लिखा होगा वो उस मैटर के साथ X लिखेंगे और उसके charge से उसको डिवाइड कर देंगे तो हमें बदा चल जाएगा क्या मारे इसमेटर हमें लिखने है वान लिखने है तू लिखने है थ्री लिखने के यहां यहां पे सिम्पल लिख सिलिकेट अगर होता तो होना चाहिए था SiO2 लेकिन अलमीनो सिलिकेट है तो SiO2 में Si के बजाए कुछ इतम्स रिपलेस्ट बाए इसके से अलमीनियम देना और अधिया बताया है चार्ज़ना मतलाइं य और Z के य है जितने सिलिकॉन अटम सिलिका प्रेजन है और Z आपके पास क्या है Water of Crystallization ठीक है अब देखिए जैसे इसके बहुत चारी एक्जाम्पल है एक एक्जाम्पल हम लिखेंगे हमारे पास एक्जाम्पल है को फिलिका य है य ठीक है जो इसस इससे में तो य जाम्पल य वह 6 टाइम्पल प्रेजन अब प्रबल्म क्या है यु हम य जा पर य प्रब्लम नहीं थीक है जो दो इसंपले में जितने भी प्रेजन हों ग्लेंभिर है उसके इसाप सही हम लोग लिखेंगे तो यह y और 3 यहां पर सहीम है अब यहां पर 2 ताइम साथ में है तो इन सब के साथ में क्या करूँगी 2 लिख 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 लि कितने टाइम्स है, यह almenium वाला 2x, okay silica वाला 6x and 6xW, तो यह simple चींग्जाम्पल है, थीक है? इसमें कुछ नहीं किया, आपको यह तो आना ही चाहिए, तो सिलिका का फामूला आपको आना चाहिए, ठीक है कुछ silicon atom को replace गालमीनियम से तो silicone कीम की जगा alminium लिखलिया, SiO2, SiE की जगा Al लिख दिया तो यह बन जाएग आके पास और आपको जो famous metal lines है यहां पे irionite में वो present होते है तो जसे sodium potassium, calcium magnesium मतलग group 1 के तो और group 2 के तो अगर आप यहाँ पर याद रखेंगे कि यह two times है तो आपको divide कर गे रहा है इसके चार्ज की साँ, चार्ज को पता यूग आपको, जब आप चार्ज की साँ divide करेंगे तो आपका formula बन जाएगा, तो यह examples sufficient है, आसे बहुत सारी हमारे पास examples different different हैं, वो आपको network area पर भी मिल चाह सकते हैं, हम लोग इनको synthesize भी कर सकते हैं, मतलब लैब में prepare भी कर सकते हैं, अग हमारे पास zeolite का क्या होता है, इनका honeycomb like structure होता है, honeycomb like structure में present होता है, मतलब इनका structure कुछ इस तरीके से होगा, जैसे आपने अगर मदु मखी का छत्ता देखा होगा, तो इस तरीके से इनका structure अग इनके structure में यह आपको holes दिख रहे हैं, यहां पे water of crystallization present होता है, जो आप water of crystallization dot डाल के आप water पढ़ रहे थे, वो यहां पे present होता है, अब हम क्या करते हैं, हम लोग इसको as such, हम लोग इसको पढ़ रहे हैं, इसका use as catalyst, तो हम लोग इसको as such catalyst की तरह use नहीं करेंगे, हम क इसको heat करते है, क्या होता है, जो water होता है, वो evaporate हो जाता है, ठीक है, जब water evaporate हो जाएगा, तो यहां पे कुछ holes बच जाएगे, क्या होगा, कुछ holes यहां पे बच जाएगे, और उन holes का particular size होगा, यहां पे जो size range आती है, वो आती है, 260 to 740 picometer, ठीक है, आपको picometer पता हो नज के पास size यहां पे बच जाएगा, इसलिए जब भी हम इसको use करेंगे, तो यह क्या करेगा, यह अपने इन holes में, क्या करेगा, इतने range के particles को ही adsorb करा सकता है, मतलब, इतना size का size है, यह इस इस range के बिच में, 260 to 740 picometer range में ही particles अपने अदर adsorb करा सकता है, इसका मतलब, यह क्या इसके बारे में, पहले बढ़ी definition की almino silicates होते हैं, इसमें 3-dimensional network of silicates होते हैं, जिसमें silicon atom को, कुछ silicon atom को, कुछ aluminium atom replace होते है, formula बढ़ा SiO2 था, यह कितने भी time होगा, कुछ silicon की जब आगा, aluminium लेकिना है, तो A-L-O2, बट करके water down है, और कुछ meta line आचाहेंगे, ठीके, meta line कितने इसको डिवाइड के साथ रना है, जो माटलान के 4 रहता है, आपके बस आराम से आप फॉर्मूला बना सकते हैं, अब zeolite की importance किया है, हम लोग इसको nature में भी मतलब हमें यह मिलती है, और हम इसको synthesize भी कर सकते हैं, इनका honeycomb like structure होता है, जिसमे water of crystallization in holes में फिल होता है, जब हम इसको क्या कर सकते हैं, इसको उनका इसे iloнять क्या कर सकते हैं, अगर इसको इसको किसी में भी चीज में डालोंगे, तो अगर इसे fils के particles अगने की yes undertow, इन वह होता है, पुर्मूप फिट कर का लेगा , हम उन पार्टिकल को क्या कर सकते हैं, मतलब कुछ भी महां पर जो हमें हम बहुत सारी इंपोर्टेंस है जैसे एक इंपोर्टेंस है हाड वॉटर को साफ्ट बनाने के कामाते है आपके पास हाड वॉटर है उसको क्या करने के कामाते है सौफ्ट बनाने के कामाते है अब हाड वॉटर क्या होते है हाड वॉटर होते है जो सोप के साथ आपको क्या करता यहां पर प्रेजन नहीं बनने देते हैं, तो जब हम कुछ जियोलाइट्स को उस हाड वाटर में डालेंगे, यह जो जिसकी वज़ा से वाटर हाड है, यह पारिकल्स को अपने इन आइंस को अंदर ले लेगा, यहां से रिमॉव हो जाएंगे, जब हम इसको रिमॉव करेंग और आपका हाड वाटर क्या हो जाएगा, तो इसलिए यह आइन एक्षेंज रेसिक बोलो हूँ या फिर इनको मतलब की हाड वाटर को साफ मनाने के नाम आते हैं, और यह आपके पास यूज किया जाता है, यह आपके पास पैट्रोलियूम इंडस्ट्री में यूज किया जा एक फेमस बहुत फेमस आपके पास क्या है, जिसका नाम है ZSM5 ठीक है, तो वह आपको फॉर्मूला आपको मिल जाएगा, नोट्स बढ़र वे जब भी में साइन करूंग तो मिल जाएगा, तो ZSM5 जो है, यह क्या करता है, यह अल्कोहल को किसमें कनवर्ट करता है, अल्कोहल पेटरोलियूम में कनवर्ट करता है, तो आपनों गल्कोहल कोचे पेटरोल बना सकते हैं, तो यह वाला क्वेस्टिन आपको एक लिएर होगा, हमने क्या पड़ा, हमने आज के टॉपिक में पड़ा, एक अक्टिविटी, चीक है, अक्टिविटी क्या होती है, किसी भी कैट प्रेट को फास्ट करने के, इंग्रीज करने के, कुछ पर्टिविटी, तो यह पर्टिविटी क्या होती है, कि कोई कैटलिस्ट है, वो एक प्रॉड़क बनाएगा, और कोई बाला दूसरा प्रॉड़क बनाएगा, नेक्स्ट हमने पड़ा जिए जिएलाइज, तो जिए राइज में दो तीन आपको बनाएज आज एड़किने है, आलमियो शिलिकेट से, फॉमुला आद करनी है, हमें इक अप्लाइक स्ट्रक्च्च्चर है, हीट करने पहें बेबेब बड़र रॉडर रॉड़क लूस करने और लूस करें और वाटर रॉड़ रॉस करेंगे तो तो हम अपने वो नेक्स लाइब चरो पहें थांक्यू